हेलो बच्चों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Kanhaiya classes पर। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप मोल प्रभाज के numerical कैसे लगाएंगे। जी हाँ, इस वीडियो में हम आपको विस्तार पूर्वक समझाएंगे और लगाना भी बताएंगे कि आप परीक्षा में जाकर कैसे लगाएंगे। इसके पहले हमने आपको मोललता के numerical और मोलरता के numerical के जो सवाल हैं हमने आपको लगाकर बताया है कि आप कैसे लगाएंगे। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो सवाल है, बहत्तर ग्राम जल और बानवे ग्राम एथिल अल्कोहल के मिश्रण में दोनों का मोल प्रभाज ज्ञात कीजिए। यानी कि क्या दिया है, बहत्तर ग्राम जल और बानवे ग्राम एथिल अल्कोहल, इन दोनों का निकालना है मोल प्रभाज। तो क्या करेंगे, सबसे पहले जल के अणुओं की संख्या निकालेंगे, उसके बाद एथिल अल्कोहल के अणुओं की संख्या निकालेंगे, उसके बाद जल और एथिल अल्कोहल का मोल प्रभाज ज्ञात करेंगे। तो जल के अणुओं की संख्या, इसको मानेंगे एन वन, सूत्र होता है भार बटे अणुभार। तो जल का भार कितना दिया है, बहत्तर ग्राम बटे जल का अणुभार कितना होता है, अट्ठारह। इसको काटेंगे, अट्ठारह का नाम अट्ठारह, अठारह चक्कू बहत्तर, तो एन वन बराबर कितना आ जाएगा, चार। आप निकालेंगे एथिल एल्कोहल के अणुओं की संख्या, तो लिखेंगे C two H five O H के अणुओं की संख्या, इसको मानेंगे एन टू बराबर, सूत्र लगाएंगे भार बटे अणुभार। तो एथिल एल्कोहल का भार है बानवे ग्राम और एथिल एल्कोहल के अणुओं की संख्या होती है छियालीस और एथिल एल्कोहल के अणुओं की संख्या होती है छियालीस, जिसको काटेंगे छियालीस का नाम छियालीस, छियालीस दूना बानवे, तो एन टू बराबर कितना आ जाएगा, दो। तो हमने सबसे पहले जल के अणुओं की संख्या निकाला, भार बटे अणुभार सूत्र लगाया, उसके बाद एथिल एल्कोहल के अणुओं की संख्या ज्ञात किया। अब निकालेंगे पहले जल का मोल प्रभाज, उसके बाद एथिल एल्कोहल का मोल प्रभाज। तो लिखेंगे एच टू ओ यानी कि जल का मोल प्रभाज बराबर सूत्र लगाएंगे एन वन बटे N one plus N two. तो एन वन कितना दिया है, चार, और एन टू कितना दिया है, दो। तो रखेंगे एन वन की जगह पे चार बटे एन वन चार प्लस एन टू दो, तो कितना हो जाएगा चार और चार दो छः, यानी कि चार बटे छः, इसको दो से काटेंगे, दो दूना चार, दो तीन छः, आएगा दो बटे तीन। इसको भाग करेंगे कितना जाएगा, जीरो दशमलव छाछठ।
अब निकालेंगे एथिल एल्कोहल का मोल प्रभाज। तो सूत्र होता है C two H five O H का मोल प्रभाज बराबर एन टू बटे N one plus N two. तो एन टू कितना दिया है? दो, और एन वन कितना दिया है? चार, यानी कि एन टू और एन वन अभी हमने निकाला है। जल के अणुओं की संख्या और दो रखेंगे, एन वन कितना निकाला है हमने? चार, तो एन वन एन वन के स्थान पर रखेंगे चार प्लस एन टू कितना है? दो, तो हो जाएगा दो और चार दो छः, यानी कि आएगा दो बटे छः। इसको दो से काटेंगे, दो एक नम दो, दो तीन छः, कितना आ जाएगा? एक बटे तीन। इसको भाग करेंगे आ जाएगा जीरो दशमलव तैंतीस। तो हमने आपको बताया कि आप मोल प्रभाज के numerical कैसे लगाएंगे, यानी कि हमने क्या किया, दिया था बहत्तर ग्राम जल और बानवे ग्राम एथिल एल्कोहल। तो इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले जल के अणुओं की संख्या निकालेंगे, उसके बाद एथिल एल्कोहल के अणुओं की संख्या निकालेंगे, फिर सूत्र लगाएंगे जल के अणुओं का मोल प्रभाज और उसके बाद निकालेंगे एथिल एल्कोहल का मोल प्रभाज। तो जैसे मैंने इस वीडियो में आपको सवाल लगा के बताया है, अगर आप इस प्रकार से लगाएंगे तो बहुत आसानी से इस सवाल को लगा सकते हैं। अब अगला numerical है, यूरिया का एक vilyan भारानुसार छः प्रतिशत है, vilyan में यूरिया तथा जल का मोल प्रभाज ज्ञात कीजिए। यानी कि इसमें भी मोल प्रभाज ज्ञात करना है। ये है, अब हम आपको बताएंगे अगर सवाल में प्रतिशत दिया है तो आप मोल प्रभाज कैसे निकालेंगे। इसके पहले जो numerical था उसमें दिया था बहत्तर ग्राम जल और बानवे ग्राम एथिल एल्कोहल था, उन दोनों का मोल प्रभाज ज्ञात करना था। तो हमने आपको बता दिया है कि आप कैसे ज्ञात करेंगे। अब इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो लिखेंगे यूरिया के मोलों की संख्या, इसको मानेंगे एन वन बराबर भार बटे अणुभार। तो भार कितना दिया है छः, और यूरिया का अणुभार होता है साठ। यहाँ पर हमने लिख दिया है कि यूरिया का अणुभार साठ, इसको काटेंगे छः कन्नम छः, छः धाम साठ, कितना आ जाएगा एक बटे दस। अब इसको भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा जीरो दशमलव एक। यूरिया के मोलों की संख्या कितनी आई जीरो दशमलव एक। अब निकालेंगे जल के मोलों की संख्या, इसको मानेंगे एन टू, फिर लगाएंगे भार बट्टे अणुभार। अब यहाँ ध्यान से देखिए कि सौ परसेंट vilyan था, कितना था सौ प्रतिशत, उसमें से छः प्रतिशत निकल गया यूरिया, तो कितना बचेगा सौ में से क्या करेंगे छः को घटा देंगे तो निकल आएगा जल के मोलों की संख्या। तो यहाँ पर हमने लिखा है सौ माइनस छः बटे अट्ठारह, तो सौ में से छः घटा देंगे कितना बचेगा चौरानवे, चौरानवे बटे अट्ठारह, चौरानवे बटे अट्ठारह है, इसको भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा पाँच दशमलव दो।
यानी कि एक vilyan जो है वो सौ प्रतिशत है। मान लेते हैं सौ प्रतिशत है, सौ परसेंट में छः परसेंट यूरिया है, बाकी क्या है, जल। तो मैंने पहले यूरिया के मोलों की संख्या निकाला, भार बटे अणुभार, तो कितना लिखा मैंने छः बटे साठ, यानी कि यूरिया का जो अणुभार होता है वो साठ होता है। इसको जब हमने काटा तो आया एक बटा दस, इसको भाग किया तो आ गया जीरो दशमलव एक। अब निकालना है जल के मोलों की संख्या, तो फिर सूत्र लगाया हमने भार बट्टे अणुभार, तो यहाँ पर भार निकालना है तो सौ में से क्या करेंगे, छः घटा देंगे, यानी कि सौ परसेंट होता है, सौ में से क्या करेंगे, यूरिया छः परसेंट है उसको घटा देंगे, और बटे जल का अणुभार होता है अट्ठारह, तो क्या करेंगे, सौ में से छः घटाएंगे, कितना बचेगा चौरानवे, यानी चौरानवे बटे अट्ठारह। जब इसको भाग करेंगे तो आएगा पाँच दशमलव दो। तो अब निकालेंगे यूरिया का मोल प्रभाज, इसको माना हमने एक्स वन, तो सूत्र लगाएंगे एन वन बटे N one plus N two, तो एन वन कितना निकाला है जीरो दशमलव एक बटे एन वन कितना निकाला है जीरो दशमलव एक प्लस एन टू कितना निकाला है पाँच दशमलव दो। अब इसको जोड़ देंगे तो जीरो दशमलव एक बटे इसको जोड़ेंगे दो एक तीन, दशमलव लगा है दशमलव पाँच। अब क्या करेंगे, दशमलव से दशमलव को हटा देंगे, कितना आ जाएगा एक बटे तिरपन, और एक बटे तिरपन को भाग करेंगे तो आएगा जीरो दशमलव जीरो अट्ठारह। तो अभी हमने निकाला है यूरिया का मोल प्रभाज, इसको माना था हमने एक्स वन, यानी कि निकाल लिया है यूरिया का मोल प्रभाज। अब हमको निकालना है जल का मोल प्रभाज, तो सूत्र लगाएंगे X one plus X two बराबर एक। तो एक्स वन कितना निकाला है जीरो दशमलव जीरो अट्ठारह, तो जहाँ पर एक्स वन है वहाँ पर रखेंगे जीरो दशमलव जीरो अट्ठारह प्लस एक्स टू बराबर एक। अब क्या करेंगे, तो जीरो दशमलव जीरो अट्ठारह प्लस का है, इसको जब पक्षांतर करेंगे तो क्या बदल जाएगा, ये माइनस में हो जाएगा। अब क्या करेंगे तो हो जाएगा एक्स टू बराबर वन माइनस जीरो दशमलव जीरो अट्ठारह। अब क्या करेंगे, एक में से घटा देंगे जीरो दशमलव जीरो अट्ठारह तो बचेगा जीरो दशमलव नौ सौ बयासी। ये निकल आएगा जल का मोल प्रभाज। तो हमने आपको बताया कि यदि सवाल प्रतिशत में दिया है, मोल प्रभाज ज्ञात करना है तो आप कैसे निकालेंगे। हमने आपको विस्तार पूर्वक समझा दिया है और लगा के भी बताया है कि आप कैसे लगाएंगे। और तो बच्चों, इस वीडियो में हमने आपको बताया कि आप मोल प्रभाज के numerical कैसे लगाएंगे। तो बच्चों, अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।